हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके हिंदी पाठ्यपुस्तक व्याकरण भाग के Warn Vivek पाठ के आगे के अंश को पढ़ेंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे र के विभिन्न रूप। र व्यंजन का प्रयोग अलग-अलग रूपों में होता है। इसके प्रयोग को समझ लेना आवश्यक है। र के चार रूप हैं। पहला, मूल रूप में र शब्दों के प्रारंभ, मध्य एवं अंत में आता है, जैसे रथ, गरम, अगर। दूसरा, यदि स्वर सहित र के पहले कोई स्वर रहित व्यंजन हो तो यह अपने से पहले व्यंजन के नीचे रेफ के रूप में लगता है, जैसे क्रम, प्रदीप, प्रकाश, ग्रहण, पत्र, भ्रम आदि। इसे पदेन कहते हैं। दूसरा, यदि र स्वर रहित हो तो अपने से आगे आने वाले स्वर युक्त व्यंजन के ऊपर लगाया जाता है, इसे रेफ कहते हैं, जैसे पर्वत, धर्म, कर्म, वर्ष, पूर्ण, आशीर्वाद, स्पर्श आदि। तीसरा है, यदि स्वर सहित र से पहले स्वर रहित गोलाकार अक्षर ट, ठ, ड, ड, ढ आते हैं तो र उसके नीचे के रूप में जुड़ता है, जैसे ट्रक, ड्रम, राष्ट्र आदि। इसे भी पदेन कहते हैं, यानी कि इस चिन्ह को भी पदेन कहते हैं। बच्चों ध्यान दें, री को र मानने की भूल न करें। यह री की मात्रा है, यह एक स्वर है, जबकि र व्यंजन है। तो ये तो थे र के विभिन्न रूप। अब आगे हम वर्ण विच्छेद पढ़ेंगे। बच्चों, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। शब्द में आई ध्वनियों, स्वर और व्यंजन को अलग करना ही वर्ण विच्छेद कहलाता है। वर्ण विच्छेद के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं।
संयुक्त अक्षर वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। बच्चों, जब हम वर्ण विच्छेद करते हैं तो हम स्वर और व्यंजनों को अलग-अलग करके लिखते हैं। व्यंजन और उसके साथ स्वर की कौन सी मात्रा लगी हुई है, उस शब्द को हम अलग प्रकार से लिखते हैं। आप अगर उदाहरण को ध्यान से देखेंगे तो आपको यह बात समझ में आएगी। क्षमा, क जोड़ मूर्धन्य स, यानी कि इन दोनों को मिलकर बना है श, जोड़ अ, क्योंकि यहाँ पे कोई मात्रा नहीं है, जोड़ म जोड़ आ, म में क्या है, आ की मात्रा, मिलकर बना है क्षमा। दूसरा उदाहरण देखिए, त्रिकोण, त जोड़ र जोड़ छोटी ई, त जोड़ र बनकर त्र बना है और इसमें है छोटी ई की मात्रा, जोड़ क जोड़ ओ जोड़ अण जोड़ अ, हो गया त्रिकोण। ज्ञान, ग जोड़ ज जोड़ आ, ज्ञा जोड़ न जोड़ अ, ये हो गया ज्ञान। श्रम, तालव्य स जोड़ र हो गया श्र, जोड़ अ, क्योंकि यहाँ कोई मात्रा नहीं, जोड़ म जोड़ अ, म में भी कोई मात्रा नहीं, लेकिन इसके उच्चारण में स्वर आता है। इसी प्रकार आप अन्य उदाहरण भी देखिए। दूसरा है अनुस्वार वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद। अनुस्वार यानी कि जब हम ऊपर बिंदी लगाते हैं। गंगा, ग जोड़ अ जोड़ अंग जोड़ ग जोड़ आ, मिलकर बना गंगा। चंचल, देखिए च के ऊपर बिंदी है, च जोड़ अ जोड़ न जोड़ अ जोड़ ल जोड़ अ, चंचल। घंटा, घ जोड़ अ जोड़ अण जोड़ ट जोड़ आ, घंटा। हिंदी, ह जोड़ ई जोड़ न जोड़ द जोड़ बड़ी ई, द में बड़ी ई की मात्रा है और ह में छोटी ई की मात्रा है। संबंध, स जोड़ अ जोड़ म जोड़ ब जोड़ अ जोड़ न जोड़ ध जोड़ अ, मिलकर बना संबंध। अनुनासिक वाले शब्दों का वर्ण विच्छेद।
भौरा, भ जोड़ आ उसके ऊपर चंद्रबिंदु जोड़ र जोड़ आ मिलकर बना भौरा। दूसरा उदाहरण देखिए, ऊंचा, बड़ा ऊ के ऊपर चंद्रबिंदु जोड़ च जोड़ आ। बच्चों, बाकी उदाहरण यहाँ पर दिए गए हैं, आप इन उदाहरणों को पढ़िए और इनका अभ्यास कीजिए। ध्यान दीजिएगा, वर्ण के ऊपर मात्रा आने पर अनुनासिक की जगह अनुस्वार लगाए जाते हैं। आगे देखिए, सम का वर्ण विच्छेद। स के ऊपर लगे अनुस्वार का उच्चारण न और म दोनों तरह से होता है। य, र, ल, व, तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत्य स, ह के साथ सम आने पर इनका वर्ण विच्छेद स जोड़ अ जोड़ म होना चाहिए। जैसे संयोग, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, सम जोड़ योग। तो जब हम इसका वर्ण विच्छेद करेंगे तो इस प्रकार लिखेंगे, दांत्य स जोड़ अ जोड़ म जोड़ य जोड़ ओ जोड़ ग जोड़ अ। बच्चों, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब हम किसी व्यंजन को बिना स्वर के लिखते हैं तो हम इसके नीचे ये हलंत का चिन्ह लगाते हैं। तो जब भी आप वर्ण विच्छेद करें तो व्यंजन के नीचे हलंत जरूर लगाएं। दूसरा है संशय, सम जोड़ शय, ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है। तो जब इसका वर्ण विच्छेद होगा, दांत्य स जोड़ अ जोड़ म जोड़ तालव्य श जोड़ अ जोड़ य जोड़ अ। संहार, ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है, सम जोड़ हार, दांत्य स जोड़ अ जोड़ म जोड़ ह जोड़ आ जोड़ र जोड़ अ। नुक्ता आ ड ढ और विसर्ग युक्त शब्दों का वर्ण विच्छेद। नुक्ता यानी कि मैंने आपको बताया था अरबी फारसी शब्दों के नीचे नुक्ता लगाया जाता है। जमीन, ज आप देख सकते हैं उदाहरण में ज को किस प्रकार लिखा गया है, नीचे बिंदी लगाकर। ज जोड़ अ जोड़ म जोड़ बड़ी ई जोड़ न जोड़ अ।
जुल्फ, ज जोड़ छोटा उ, क्योंकि ज में छोटा उ की मात्रा है, जोड़ ल। ये भी ध्यान दीजिएगा, ल को यहाँ पर बिना स्वर के लिखा गया है, क्योंकि जो मूल शब्द है उसमें आधा ल है, इसलिए ज जोड़ छोटा उ जोड़ ल जोड़ फ जोड़ अ। काफी यानी कि कॉफी, क जोड़ आ, उसके ऊपर आगत का चिन्ह जोड़ फ जोड़ ई। इसी प्रकार बॉल, ब जोड़ आ ऊपर आगत जोड़ ल जोड़ अ। विसर्ग का एक उदाहरण देखिए। प्रातः, प जोड़ र जोड़ आ जोड़ त जोड़ अह, ये हो गया प्रातः। दुख, द जोड़ उ, उ में विसर्ग की मात्रा जोड़ ख जोड़ अ। उ में विसर्ग की मात्रा दी गई है क्योंकि दुख जब हम उच्चारण करते हैं तो वहाँ पर भी ह की ध्वनि उच्चारित होती है और इसीलिए यहाँ पर विसर्ग का चिन्ह दिया जाता है। तो बच्चों, इस पाठ का आप अभ्यास करें और वर्ण विच्छेद के जो दूसरे उदाहरण हैं उनको भी अच्छी तरह पढ़ें। धन्यवाद।